नमस्कार, मैं गौरी रानी और आप देख रहे हैं the H D news. Corona संक्रमण के जंग से लड़ने के लिए केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकार ने भी पूरी तैयारी कर ली है। क्या कुछ खास तैयारी है, यही जानने के लिए इस वक्त मैं बात करूंगी मंत्री आलमगीर आलम जी से। सर, राज्य सरकार ने क्या खास तैयारी किया है?
देखिए, CoronaVirus का पहले लॉकडाउन झारखंड सरकार ने पहले किया था, फिर केंद्र सरकार से आया था कि लॉकडाउन पूरा देश में रहेगा।
जी।
सख्ती से उसको हम लोग पालन कर रहे हैं और जो नियम है ये सोशल डिस्टेंस बनाकर रखना है, इसको भी लोगों के बीच में प्रचार प्रसारण किया जा रहा है और लोगों को ये हिदायत भी किया जा रहा है कि खाने पीने के कोई सामान का कोई भी दिक्कत नहीं है, फल हो, सब्जी हो, राशन की दुकान खुली रहेगी।
जी। जी।
जो ज़िंदगी का रोज़मर्रा का सामान जो है खाने पीने का वो उपलब्ध करा दिया जाएगा या दुकान खुला रहेगा, उससे भी आप कर सकते हैं। जहाँ तक CoronaVirus का कोविड नाइन्टीन झारखंड में एक भी पॉजिटिव केस नहीं आए, बहुत खुशी की बात है। और लोगों को हम लोग यही संदेश देते हैं, अपने घरों में रहे और अपने परिवार और अपने को सुरक्षित पहले कीजिए और अपने सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को, अपने रिश्तेदारों को जानकारी दे कि ये जो है घर में रहने का एक बड़े एहतियात बरते, ताकि लोग बाहर नहीं जाए, ये लोग जो नहीं स्प्रेडिंग नहीं हो पाए।
सर, यहाँ पे मैं एक बात बोलना चाहूँगा। आपने कहा कि अभी तक झारखंड में आए नहीं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन चार करोड़ की आबादी में अभी तक दो सौ भी चेकअप स्क्रीनिंग नहीं हुई है, तो क्या सरकार लापरवाही नहीं बरत रही है?
देखिए, यहाँ चार करोड़ की आबादी तो है नहीं, हाँ, फिर भी आप बोल रहे हैं तो तीन करोड़ समथिंग है। और हमारा यहाँ चार नया मशीन कल इंस्टॉलमेंट हुआ है और हम लोग इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे।
जी। हम्म।
ये बात की चिंता हम लोग की भी है, जो जितना जांच होनी चाहिए थी उतना जांच नहीं हो पाया है।
जी। हम्म।
लेकिन एक चीज़ बताना चाहते हैं कि पूरे झारखंड में हम लोग सर, हमारी सरकार की नज़र है, हम लोग जितने भी विधायक मंत्री जो भी हैं, माननीय मुख्यमंत्री समेत सबकी नज़र है कि उस तरह का जो सिम्टम जो होता है, उस तरह का सिम्टम जहाँ भी होता है वैसे लोगों को क्वारंटाइन वार्ड में रखा जाता है और लोग को घरों में रहने के लिए बोला गया है।
हम्म। जी।
और ऐसा सूचना आएगा जो सिम्टम है उसका लक्षण दिखाई दे रहा है, उसका तो जांच हो ही रहा है और जांच तेजी होगी। हमको लगता है कि एक हफ्ता में चार गुना तेजी आएगी जांच में।
दिल्ली यूपी में जो हज़ारों मजदूर पलायन कर रहे हैं, फंसे हुए हैं, राज्य सरकार क्या तैयारी कर रही है उन मजदूरों के लिए वापस लाने के लिए?
देखिए, राज्य सरकार अभी इसमें कोई तैयारी नहीं किया, लेकिन राज्य सरकार ने एक बहुत बड़ी बात काम किया है कि हर एक प्रदेश में एक हमारे यहाँ से आई ए एस ऑफिसर को नियुक्ति किया गया जो हम लोग को खबर मिलता है या उनका उनको भी खबर मिलता है और लोगों को जो खबर होता है यहाँ पर ऑनलाइन में उसको भेज दिया जाता है और वहाँ राशन पानी देने की व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं।
जी।
लेकिन जब लॉकडाउन है तो आने की समस्या है, हम इस बात को समझते हैं। घर के लोग भी परेशान हैं जो बाहर गए अभी तक नहीं आए हैं, अभी इस पर कोई निर्णय नहीं लिया गया। लेकिन हम तो चाहेंगे कि लोग जो है सुरक्षित रहे, अपना घरों में रहे, जो जहाँ है वहाँ रहे और उसके खाने पीने की जो कमी है उसको झारखंड सरकार दूर करने की हर संभव कोशिश कर रही है।
सर, नोडल पदाधिकारी का आप लोगों ने नियुक्ति किया है, लेकिन ऐसी कंप्लेन आ रही है कि वो फ़ोन नहीं उठा रहे हैं या फ़ोन लग नहीं रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या राज्य सरकार को कोई कदम उठाना चाहिए इसको सुधारने?
हमने इसका संज्ञान में हमारा आई है, हमको भी एक खबर मिला है, निश्चित तौर पर इस बात को रखेंगे। नोडल ऑफिसर चौबीस घंटा अपना मोबाइल खुला रखे, जिसका भी फ़ोन आए उसका रिसीव करें, इस पर सुनिश्चित हम लोग कराएंगे।
सर, आखिरी सवाल लास्ट में, आ, राज्य में जो गरीब मजदूर हैं, जो तिहाड़ी मजदूर हैं, जो ऐसे लोग हैं जो रोड पे अपना जीवन बिता रहे हैं, उन लोगों के लिए राज्य सरकार ने क्या व्यवस्था की है? क्योंकि पंद्रह चौदह अप्रैल तक बोला गया है, चौदह पंद्रह अप्रैल तक, लेकिन ये अगर ये आगे भी लागू होता है तो इसको राज्य सरकार क्या तैयारी पहले से करके रखी है इन लोगों के लिए?
देखिए, हमारा यहाँ तो गांव का जो समस्या है, जो बेरोजगारी की जो समस्या है, ये बात वो हम लोग को भी चिंता है। हमारे माननीय मंत्री रामेश्वर उरांव जी ने हाल के दिनों में अनाज कमी नहीं है इस बात को भी ऐलान किया है और हर डीलर को अनाज दो महीना को उपलब्ध करा दिया गया है। जो गरीब तबके के लोग हैं उसको भी अनाज दिया जाएगा, जिसका सूची में नाम नहीं है या उसका पास कार्ड नहीं, वैसे लोग को भी दिया जा रहा है। जो बाहर पड़े हैं उसका भी खाना की व्यवस्था हम लोग करा रहे हैं, खाने का कोई कमी नहीं है, रहने का भी व्यवस्था किया जा रहा है सरकार की ओर से। अभी तक ऐसा मसला हम लोग के सामने नहीं है, जो भी आया है उसे सॉर्ट आउट हम लोग ने किया। जी।
तो ये हमारे साथ खास बातचीत में हमारे साथ बात कर रहे थे आलमगीर आलम जी, जिन्होंने क, क, साफ तौर पे कहा है कि राज्य सरकार पूरी तरह से तैयार है इस कोरोना के जंग से लड़ने के लिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहें the H D news, Gauri Rani, Ranchi से।